हेलो दोस्तों, Mithila Zone में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं सहरसा से लेकर दरभंगा के बीच चलने वाली पहली एक्सप्रेस ट्रेन के बारे में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि अभी के समय में जो है सहरसा से लेकर दरभंगा लहरियासराय के बीच में सिर्फ डीएमयू स्पेशल ट्रेन चलती है, जो कि चलती है सहरसा से लेकर लहरियासराय वाया सुपौल, सरायगढ़, निर्मली, झंझारपुर, सकरी। और वापसी में भी जो है सिर्फ यही ट्रेनें हैं जो कि लहरियासराय से सहरसा तक आती है। इसके अलावा जो है रेल लाइन पर किसी भी तरह का एक्सप्रेस ट्रेन अभी तक नहीं चलता है। तो आज की इस वीडियो में आपसे बताने वाला हूं कि 27 सितंबर के दिन जो है दोस्तों एक पहला एक्सप्रेस ट्रेन जो है ये रेल लाइन से गुजरने वाला है। तो उसी बारे में पूरा वीडियो है, पूरा जानकारी है। तो पूरा वीडियो आपसे लास्ट तक जरूर बने रहेगा और चैनल पर नए हैं तो ऐसे ही और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ भारत गौरव योजना के तहत चलने वाली भारत पर्यटक ट्रेन के बारे में, जिसका रूट जो है सहरसा से लेकर दरभंगा के बीच में किया गया है। तो आइए जानते हैं इस पूरे ट्रेन का टाइम टेबल और ये ट्रेन जो है क्यों चलाई जाती है, सबसे पहले आप सभी को वो बताता हूँ। तो दोस्तों, ये ट्रेन जो है शिरडी के साथ जो है सात ज्योतिर्लिंग का जो है यात्रा कराता है। करीब बारह दिन का जो है इसका टोटल सफ़र रहता है, जिसमें कि जो है ये पूरे भारत के काफ़ी सारे जगहों पे जो है घुमाता है। तो 27 सितंबर को जो है बिहार से ये तीसरी पर्यटक ट्रेन चलने वाली है, जो कि खुलेगी सुबह के छः बजे कटिहार से। उसके बाद जो है छः पच्चीस पे पहुंच जाएगी ये ट्रेन पूर्णिया कोर्ट, सात पचास पे पहुंच जाएगी ये ट्रेन मधेपुरा, आठ तीस पे जो है पहुंच जाएगी ये ट्रेन सहरसा। उसके बाद जो है सहरसा में पाँच मिनट रुकने के बाद जो है ये ट्रेन आठ पैंतीस पे जो है सहरसा से खुलेगी और निकल जाएगी अब सुपौल के लिए, यानी कि इसका रूट जो है अब सुपौल सरायगढ़ वाला रूट किया है इस ट्रेन का। उसके बाद जो है आठ पैंतीस पे सहरसा से खुलने के बाद जो है ये ट्रेन करीब नौ बजकर दस मिनट पे जो है पहुंचेगी सुपौल और दस बजकर पंद्रह मिनट पे पहुंच जाएगी करीब निर्मली। क्योंकि दोस्तों ये ट्रेन का जो है यहाँ पर अभी एक दिक्कत है कि सरायगढ़ में हॉल्ट नहीं दिया गया है, लेकिन यदि किसी ट्रेन को सुपौल से निर्मली जाना है तो उसको जो है सरायगढ़ में रुकना जरूरी है, क्योंकि सरायगढ़ में जो है इंजन रिवर्सल होता है, आप सभी को पता होगा। यहाँ पर जो है इस चीज़ की समस्या बनी रहती है। तो सरायगढ़ में तो हॉल्ट नहीं दिया है, लेकिन यहाँ लिखा हुआ है कि दस बजकर पाँच मिनट पर जो है निर्मली पहुँचेगी, इस तरह का जो है टाइम टेबल है। उसके बाद जो है ट्रेन आगे बढ़ेगी तो दस बजकर चालीस मिनट में पहुँच जाएगी झंझारपुर और ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर पहुंच जाएगी दरभंगा। फिर जो है दोस्तों ये ट्रेन का आगे का रूट होने वाला है समस्तीपुर, मुजफ्फरपुर, हाजीपुर, पाटलिपुत्र, आरा, बक्सर, दीनदयाल उपाध्याय के रास्ते जो है ये अपना आगे का सफ़र तय करने वाली है। समस्तीपुर पहुंचने का इस ट्रेन का टाइम होगा बारह बजकर पचास मिनट। तो कुछ इस तरह का जो है ये टाइम टेबल है जो कि चलेगी कटिहार से लेकर और अपने अन्य स्थानों पर जो है प्रस्थान करेगी। तो सुबह छः बजे जो है ये ट्रेन कटिहार से खुलेगी। सबसे खास बात तो ये है कि इसका रूट जो है वो रखा गया है सहरसा से लेकर दरभंगा के बीच, वो भी वाया सुपौल, सरायगढ़, निर्मली, झंझारपुर, सकरी। इससे पहले जो है इस रेल लाइन पर किसी प्रकार का जो है एक्सप्रेस ट्रेन नहीं गया है। ये पहला एक एक्सप्रेस ट्रेन होने वाला है जो कि सहरसा से लेकर दरभंगा के रूट पर चलने वाला है। इससे पहले जो है काफ़ी सारे जो है स्पीड ट्रायल के एक्सप्रेस ट्रेन या फिर सीआरएस के एक्सप्रेस ट्रेन रेल लाइन पर आए हैं, लेकिन ये पहला पैसेंजर स्पेशल ट्रेन है जो कि गुजरने वाला है सहरसा से दरभंगा के बीच में। दोस्तों दोस्तों यदि मैं बात करूं इस टोटल ट्रेन के जो है फेयर का, यानी कि बारह दिन का ये सफ़र है, तो इसमें जो है अगर कोई सफ़र करना चाहता है तो उसको कितना खर्चा आएगा। तो यदि आप सभी जो है इस ट्रेन में स्लीपर में सफ़र करते हैं तो इसका जो आप सभी को है बारह दिन का चार्ज लगेगा करीब करीब उन्नीस हज़ार रुपये। और यदि आप जो इसमें एसी क्लास में जो है सफ़र करते हैं तो आप सभी को जो है इसका कॉस्ट पड़ जाएगा करीब करीब इकतीस हज़ार के आसपास। तो इस तरह का जो है ये कुछ ट्रेन का टाइम टेबल है और 27 सितंबर के दिन जो है ये ट्रेन बिहार से खुलने वाली है। बिहार से इससे पहले भी जो है दो पर्यटक ट्रेन खुल चुकी है, ये तीसरी ट्रेन है। और जब ये ट्रेन जो है सत्ताईस सितंबर को खुलेगी और सहरसा से दरभंगा रेल लाइन पर गुजरेगी तो मैं प्रयास करूँगा कि आप सभी के लिए एक छोटा सा वीडियो बना के दिखा सकूँ कि कैसा लगता है जब इन रेल लाइनों पर जो है एक्सप्रेस ट्रेन गुजरती है। चलिए दोस्तों, मिलता हूं मैं आप सभी से बहुत जल्द हमारे एक और नए वीडियो, एक और नए अपडेट पर। तब तक ऐसे ही और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय मिथिला।